असलालेकुम आज हम बना रहे हैं रेस्टरेंट स्टाइल मिक्सवेज सबसी अगर आपको हमाई रेसीपी पसना आए तो से सब्सक्राब जरूर कीजिए बेल आइकन को क्लिक काना ना भूले जिससे आपको हमाई नई रेसीपी की नोटिफिकेशन बिल जाएगी इसके लिए ह पालू 100 गरम वटाना है दो टामाटर को पीस लिया है हमने इसका पेश्ट बना लिया है एक कांदे का पेश्ट है दो टीश्बून जिंगर जिंजर कारिक पेश्ट दस कैजु है हाफ टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून किचिंगिंग मसाला, नमक, हाफ टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून कश्मिरी लाल मिर्च और एक टेबल स्पून कसुरी मेथी हड़े गरम मसाले में एक दाल चीनी, एक स्ट्यार अनिस, हरी इलाइची तीन लॉंग है और काली मिर्चे तीन पैन में हाफ कप तेल गरम कर लेंगे इसमें हम पहले गाजर को फ्राइ कर लेंगे एक मिनिट के लिए एक मिनिट फ्राइ करके हम इसे साइड में रख लेंगे आलू को फ्राइ कर लेंगे पूरा नहीं गलाना है हमें सिर्फ जब आलू आदा पक जाएगा आदा फ्राइ हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे अब हम बाकी के पचे हुए वेजीस दाल लेंगे और इसे हम कवर करके दो मिनिट के लिए पका लेंगे उसे दो मिनिट के बाद हम इसे साइड में निकाल लेंगे इसी तेल में हम खड़े गरम मसाले दाल लेंगे एक मिनिट के लिए फ्राइ कर लेंगे, इसमें कांदे का पेस्ट डाल लें, दो तिन मिनिट इसे हाई फ्लेम पे पका लेना है, जब यह लाइट ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल लेंगे, और इसे हाई फ्लेम पे हमें पका लेना है, जब तेल चुटने लगे तब इसमें जिंजा कालिक पेस डाल लेंगे और पांच मिनिट के लिए इसे पका लेना है अब इसमें हम पूरे ड्राय स्पाइस डाल लेंगे कसूरी मेती नहीं डालेंगे अभी इसे लास में डालना है अच्छी तरह से से मिक्स कर लेंगे । एककब पानी डालेंगे और चीटर से मिक्स कर गरेंगे लोग फ्लेम पे हम पांच मिनिट के लिए पकने रखेंगे अगा देखे पांच मिनिट के बाद तेल उपर आ गया है अब हम इसमें काजू का पेस डाल लेंगे अच्छी तरह से से मिक्स कर लें नमक दाल के मिक्स कर लेंगे अब इसमें हमने जो वेजिटेबल्स फ्राइ करके रखे थे ये दाल के मिक्स कर लेना है इसे आप चाहे तो इसमें पनीर भी दाल सकते हैं ऑफिशिनल है वैसे तो ये इसमें हम एक कप पानी दालेंगे अच्छी तरह से से मिक्स कर लेंगे इसे कवर करके पांच प्रिट के लिए इसे हम पकने के लिए रख देंगे लू फ्लेम पे पांच मिनिट के बाद आप इसके अंदर कसूरी मेधी दाल लेंगे इसे mix कर लें फिर से हम इसे cover करके low flame पे पांच मिनिट के लिए पकने रखेंगे पांच मिनिट के बाद restaurant style mix wedge सबजी तयार है अगर आपको हमें रेसिपी पसन आये तो इसे like कीज़िये share कीज़िये subscribe जरूर कि यूजू